Madhya Pradesh की आर्थिक राजधानी इंदौर के द्वारकापुरी थाना क्षेत्र में आकाश नगर के समीप सिरपुर तालाब से पुलिस को शुक्रवार को मिली हाथ पैर बंधी लाश का मामला सुलझ गया है। पुलिस ने इस हत्याकांड को अंजाम देने वाले 5 आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। विवाद का कारण अवैध संबंध सामने आए हैं। दरअसल द्वारकापुरी थाना पुलिस को शुक्रवार सुबह सिरपुर तालाब से आकाश नगर निवासी सुनील की हाथ पैर बंधी लाश मिली थी, जिसकी आंखें फूटी हुई थी और सिर को किसी चीज से कुचल दिया गया था। मृतक के चाचा घोटू सिंह ने बताया था कि सुनील का क्षेत्र में ही रहने वाले कुछ लोगों से विवाद चल रहा था। इसके बाद पुलिस ने संदिग्धों को हिरासत में लेकर पूछताछ की तो घटना से पर्दा उठा। आरोपियों की बहन से सुनील के संबंध होने के चलते कई बार पहले भी विवाद हो चुके हैं। गुरुवार रात शराब के नशे में विवाद हुआ और फिर आरोपियों ने पुताई करने वाले धारदार पत्ते से सुनील का गला रेत दिया। इसके बाद लाश के हाथ पैर बांध दिए और फिर सीमेंट के ब्लॉक से बांधकर लाश को तालाब में फेंक दिया और फरार हो गई।
द्वारकापुरी थाना क्षेत्र में कल दिनांक को आकाश नगर के पास के जो खंडर मौजूद है वहाँ पर सूचना आई थी कि एक व्यक्ति है जिसको कुछ अज्ञात लोगों द्वारा मारकर उसको फेंक दिया गया है उसके शव को। तो सूचना मिलने के पश्चात पुलिस वहाँ घटनास्थल पर पहुँची, जहाँ पर उनको काफ़ी सारे ऐसे निशान मिले जहाँ पर ऐसा लग रहा था कि यहाँ पर कुछ वायलेंट क्राइम हुआ है। जिसके बाद जो शव था उसको ढूंढने का प्रयास जारी किए गए। एसडीआरएफ की टीम को और पुलिस की टीम ने लगातार मिलकर वहाँ पर आसपास सर्चिंग करी, जिसके बाद लगभग 20 से 25 मिनट के बाद में तालाब में डूबी हुई एक बॉडी हमको मिली, जिसमें उसको निकाला गया बाहर। निकालने पर यह देखा गया कि उसके पैर बंधे हुए थे और उसकी बॉडी को एक सीमेंट का जो ब्लॉक होता है उससे बांधकर डुबाया गया था। उसकी आइडेंटिफिकेशन करने के बाद में पता चला कि वो एक सुनील सरदार करके है जो आकाश नगर का रहने वाला है। इस पर उसका मर्ग पंजीबद्ध करके बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया था। इसके पश्चात परिवारजनों से बातचीत करके और आसपास के लोगों से बात करने पर यह पता चला कि कुछ संदिग्ध हैं जिनके साथ इस व्यक्ति का, मृतक का पूर्व से विवाद चल रहा था और विवाद के चलते में इसके साथ ऐसी अनहोनी घटना हुई होगी। इस पर जो संदिग्धों को उठाया गया, उनसे बातचीत करी गई, उनसे तरह तरह से पूछताछ करने के बाद में उनके द्वारा बताया गया कि जो आरोपी हैं उनकी बहन के साथ में इसके संबंध होने के कारण में इस प्रकार से इनका विवाद कई बार पहले भी हुआ है और संभवतः इसी कारण से परसों रात को भी इसमें विवाद हुआ, जिस पर से शराब के नशे में इनके द्वारा उसकी हत्या कर दी गई।